गाइस, अक्टूबर महीने की हमारे पास सेल्स रिपोर्ट आ चुकी है और हम बात करेंगे कि TVS iQube कहाँ है, बजाज चेतक कहाँ है, एथर एनर्जी कहाँ है और वहीं पर ओला इलेक्ट्रिक कहाँ पर एग्जिस्ट करता है, कौन पायदान लुढ़क गया है, कौन पायदान ऊपर आ गया है, उसके बारे में भी हम पूरा डिस्कशन करेंगे। और टॉप फाइव EV sales report के बारे में बात करेंगे, जिसमें पांच ऐसी कंपनियां होंगी जिनके Electric Scooter सबसे ज्यादा सेल्स किए गए हैं। और वहीं पर Rivotmotors के बारे में भी बात करेंगे, रिवर इंडी के बारे में बात करेंगे और एम्पियर की नेक्सस Electric Scooter के बारे में भी बात करेंगे। पर लेकिन इस महीने जो सेल्स रिपोर्ट रही ना, वो सितंबर के मुकाबले सैंतीस पॉइंट दो सात परसेंट की उछाल के साथ में आपको देखने को मिल जाती है। गाइस, बहुत ज्यादा उछाल है। वहीं पर सितंबर में टोटल यूनिट सेल की बात करें कि कितने भी इलेक्ट्रिक टू व्हीलर सेल्स किए गए थे, तो वो किए गए थे इक्यासी हजार दो सौ पांच यूनिट सेल्स किए गए थे, जिसमें इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल और Electric Scooter भी थे। वहीं पर अक्टूबर में उन्होंने एक लाख ग्यारह हजार चार सौ छियासठ यूनिट सेल्स किए हैं। गाइस, काफी बड़ा बम मारा है इतना शेयर मार्केट। और इसका कारण भी मैं आपको बता दूं, इसका कारण है कि फेस्टिवल सीजन आ गया था और फेस्टिवल सीजन में लोग जो इलेक्ट्रिक टू व्हीलर है या फिर टू व्हीलर है या फिर कोई जो जितने भी प्रोडक्ट जो खरीदने के होते हैं वो इस महीने थोड़ा सा ज्यादा खरीदे जाते हैं और इसीलिए जो EV Sales थी वो यहाँ रहती थी, वो यहाँ पर पहुंच चुकी है। गाइस, बहुत अच्छी बात है। गाइस, मैं आपको बता दूं कि पिछली वीडियो में थोड़ा सा गलती हो गया था, उसके लिए मैं माफी चाहूंगा। मैंने आपको अकेप्ट बोल दिया था, पर एक्सेप्ट होता है तो उसके लिए माफी चाहूंगा। प्लीज यार क्रिटिसाइज मत कीजिएगा, थोड़ा सा अप्रिशिएट कीजिएगा कि यार आपको जो कर रहे हैं वो सही कर रहे हैं। तो हम आपको टोटल न्यूज देते रहते हैं। प्लीज भाइयों, आप बहुत ज्यादा समझदार हैं, प्लीज मुझे माफ कर दीजिए इस चीज में, मैं आप मुझे क्रिटिसाइज मत कीजिए। वहीं पर अब हम बात करते हैं यहाँ पर अक्टूबर EV Sales Report की। तो अक्टूबर में पांचवें नंबर पे रहा है हीरो मोटोकॉर्प की तरफ से आने वाली कंपनी, जिसका सब ब्रांड है हीरो वीडा, और उन्होंने अपने सितंबर में जो Electric Scooter सेल्स किए थे वो चार हजार तीन सौ बारह यूनिट सेल्स किए थे। वहीं पर अक्टूबर में उन्होंने छह हजार पांच सौ इकहत्तर यूनिट सेल्स किए हैं। और मंथ ऑफ मंथ ग्रोथ की बात करें तो यहाँ पर बावन पॉइंट जीरो सात परसेंट की उसमें मंथ ऑफ मंथ ग्रोथ देखने को मिल जाती है। यानी कि हीरो मोटोकॉर्प की तरफ से जो वीडा Electric Scooter है वो काफी अच्छा है, पर लेकिन उनकी रेंज कम होने के कारण सब लोग क्रिटिसाइज करते हैं, क्योंकि भाई वो टोटल जो Electric Scooter रेंज प्रोवाइड कराते हैं वो शायद है मेरे ख्याल से अस्सी और नब्बे किलोमीटर की आपको रेंज प्रोवाइड कराते हैं। आप सभी मोड में चलाते हैं Electric Scooter तब तो प्लीज यार इस चीज को क्रिटिसाइज करते हैं सब लोग। और वहीं पर चौथे नंबर की बात करें तो चौथे नंबर पे यहाँ पर अपना स्थान घेरे है। पिछले महीने सितंबर में भी इसी स्थान पे था और अक्टूबर महीने में भी इसी स्थान पर है, वो है एथर एनर्जी। एथर एनर्जी ने सितंबर महीने में बारह हजार आठ सौ यूनिट सेल्स किए थे। वहीं पर अक्टूबर में उन्होंने चौदह हजार दो सौ सैंतीस यूनिट सेल्स किए हैं। और मंथ ऑफ मंथ ग्रोथ की बात करें तो यहाँ पर 10.98% की आपको ग्रोथ देखने को मिल जाती है। और ये ग्रोथ पिछले कुछ दो तीन महीने से एथर एनर्जी की थोड़ी सी ज्यादा हो गई है। कैसे हो गई वो मैं आपको बता दूं। एथर एनर्जी के पहले स्पोर्ट्स Electricscooter आते थे, पर लेकिन जैसे ही इंडियन मार्केट में उनका फैमिली Electricscooter, जिसको रिजता Electricscooter बोल दिया, तब से वो आना स्टार्ट हुआ, तब से उनकी सेल्स रिपोर्ट भी बम मार चुकी है और चौथा स्थान उन्होंने पकड़ लिया है। अब वो अपना स्थान नहीं छोड़ने वाले हैं। और वहीं पर जो पहले तीसरे नंबर पे हुआ करता था, वो दूसरे नंबर पे हुआ करता था, अब वो जो है तीसरे नंबर पर अपना एक पायदान छोड़ के आ गया है। बजाज चेतक पिछले महीने में दूसरे नंबर पे था और एक पायदान लुढ़क के अब जो है तीसरे नंबर पर आ गया है। बजाज चेतक ने अपने बहुत सारे Electricscooter हैं, उनका लाइनअप काफी बड़ा है, पर लेकिन डिजाइन और सेम होने के कारण Electricscooter थोड़े से सही लगते हैं, देखने में अच्छे हैं, उनकी बिल्ड क्वालिटी काफी बढ़िया है। पर लेकिन सितंबर में बजाज ने उन्नीस हजार एक सौ अट्ठानवे Electricscooter Sales किए थे और वहीं पर सितंबर में उन्होंने पच्चीस हजार एक सौ चौबीस Electricscooter Sales किए हैं। यानी कि उन्होंने Electricscooter कम सेल नहीं किया, काफी अच्छे सेल्स किए हैं। और वहीं पर मंथ ऑफ मंथ ग्रोथ की बात करें तो तीस पॉइंट आठ सात परसेंट की आपको ग्रोथ देखने को मिल जाती है। यानी कि मंथ ऑफ मंथ ग्रोथ भी काफी अच्छी है, पर लेकिन अपना एक पायदान छोड़ के वो तीसरे नंबर पर आ चुके हैं। और वहीं पर दूसरे नंबर पे गलाकाट कंपटीशन था। मुझे ऐसा लग रहा था कि भाई सभी को ऐसा लग रहा था कि बजाज चेतक ही ऐसा प्लेयर है इंडियन मार्केट में जो कि ओला इलेक्ट्रिक को पछाड़ सकता है, पीछे पछाड़ सकता है, उसको गिरा सकता है। पर लेकिन यहाँ पर मुझे अब ऐसा लगता है कि यहाँ पर TVS iQube ने इतना अच्छा उछाल लिया है ना कि वही एक ऐसा प्लेयर है जो कि इंडियन मार्केट में अपने Electricscooter से ओला इलेक्ट्रिक को पिछाड़ सकता है। देखते हैं भाई, मंथ ऑफ मंथ जैसे ग्रोथ पता चलेगी वैसे हम बात कर लेंगे। दूसरे नंबर पर यहाँ पर आप TVS iQube है, पहले जो है तीसरे नंबर पर रहा करता रहा था पिछले महीने, अब इस महीने आपको दूसरे नंबर पर देखने को मिल जाता है। सितंबर में उन्होंने अठारह हजार दो सौ इकहत्तर यूनिट सेल किए थे, वहीं पर अक्टूबर में उन्होंने छब्बीस हजार पांच सौ Electricscooter Sales किए, काफी ज्यादा Electricscooter Sales किए। ये भी कारण रहता है कि उनका Electricscooter सही है और एक ब्रांड है, ब्रांड वैल्यू है, काफी अच्छा है। और उनके Electricscooter यदि कोई प्रॉब्लम भी आती है, सर्विस वर्विस की प्रॉब्लम आती है, तो वो अभी चेजिस टूटने का प्रॉब्लम आया था तो उन्होंने सारे Electricscooter रिकॉल कर लिए थे। डिजाइन भाई काफी अच्छे लगते हैं, पर लेकिन मुझे मैंने डिसअपॉइंटिंग मुझे इस लिए लगता है कि उनके Electricscooter में बीएलडीसी मोटर होती है तो मुझे थोड़ा सा अच्छी नहीं लगती। डेढ़ सौ किलोमीटर की रेंज प्रोवाइड कराता है। यदि हम रियल वर्ल्ड रेंज की बात करें तो यहाँ पर एक सौ बीस एक सौ तीस किलोमीटर की आपको रियल वर्ल्ड रेंज देखने को मिल जाएगी। और वहीं पर इसकी मंथ ऑफ मंथ ग्रोथ की बात करें तो पैंतालीस पॉइंट चार सात परसेंट की इसमें मंथ ऑफ मंथ ग्रोथ देखने को मिल जाती है। वहीं पर पहले नंबर पे जो शुरू से स्टार्टिंग से रहा है EV Sales Report में, जब से ओला इलेक्ट्रिक आया है तब से उनकी जो सेल्स रिपोर्ट है वो हमेशा पहले नंबर पे ही है, वही राजा है, वही किंग है, हमेशा रहता है। और इस महीने तो सबको पछाड़ के आगे निकल चुका है। वहीं पर बात कर लेते हैं, ओला इलेक्ट्रिक ने सितंबर में 24,715 यूनिट सेल्स किए हैं, वहीं पर अक्टूबर में उन्होंने 36,865 यूनिट सेल्स किए हैं, जिसमें हमारा भी एक Electric Scooter है, मैंने भी Electric Scooter बाय कर लिया है जिसका नाम है Ola S one pro electric scooter, वो खरीद लिया है मैंने और इस छत्तीस हजार आठ सौ पैंसठ Electric Scooter मेरा भी है। मंथ ऑफ मंथ ग्रोथ की बात करें तो यहाँ पर आपको उनचास पॉइंट एक छह परसेंट की आपको मंथ ऑफ मंथ ग्रोथ देखने को मिल जाती है। गाइस ओला इलेक्ट्रिक का इतना बड़ा उछाल मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि भाई अब कोई प्लेयर नहीं है उनके सामने कि कोई टिक पाए, मुझे नहीं लगता, क्योंकि काफी आगे सेल्स रिपोर्ट हो सकती। देखते हैं भाई मार्केट में बहुत सारी चीजें आती हैं, आपको कैसा लगता है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। वहीं पर अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर ये सेल्स रिपोर्ट ओला की इतनी ज्यादा क्यों गई, क्योंकि इन्होंने फेस्टिवल सीजन में उन्होंने कहा कि भाई हमारा जो Electric Scooter है वो उनचास हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में आपको मिल जाएगा, जो कि two kilowatt lithium ion battery के साथ में आता है। आपने खरीदा हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। बात कर लेते हैं यहाँ पर आ, और जो कि रिवर इंडी रह गया है, एम्पियर रह गया है, नेक्सस रह गया है, Simpleone का अभी हमारे पास नहीं आया है, अल्ट्रावायलेट एफ सेवन सेवन का भी नहीं आया हमारे पास, आएगा तो हम आपको एक डेडिकेटेड वीडियो बना देंगे पर लेकिन और एम्पियर का जो नेक्सस Electric Scooter है वो सितंबर में आपको 42 यूनिट सेल्स किए गए थे, वहीं पर अक्टूबर में उन्होंने 22 यूनिट सेल्स किए। मंथ ऑफ मंथ ग्रोथ की बात करें तो यहाँ पर माइनस में इक्यावन पॉइंट ग्यारह परसेंट की आपको मंथ ऑफ मंथ ग्रोथ देखने को मिल जाती है, मतलब ये माइनस में गई है। वहीं पर आगे बात करते हैं Rivotmotors की। Rivotmotors ने सितंबर में 704 यूनिट सेल्स किए हैं, वहीं पर अक्टूबर में उन्होंने 750 यूनिट सेल्स किए हैं। और मंथ ऑफ मंथ ग्रोथ की बात करें तो 6.53% की आपको ग्रोथ देखने को मिल जाती है। वहीं पर रिवर का इंडी Electric Scooter आता है और उन्होंने सितंबर में 302 यूनिट सेल्स किए हैं और वहीं पर अक्टूबर में उन्होंने 312 यूनिट सेल्स किए हैं। यदि हम मंथ ऑफ मंथ ग्रोथ की बात करें तो 3.31% की आपको मंथ ऑफ मंथ ग्रोथ देखने को मिल जाती है। तो प्लीज गाइज ये जो सेल्स रिपोर्ट है वो थोड़ा सा पहले है, पर लेकिन हमारे पास जो आ गई है जानकारी हमने वो आपको बता दी है। मिलेगा आपको सबसे पहले EV Sales Report इसी चैनल पे आपको मिल गई है, तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए आपको ये वीडियो कैसी लगी। बाय।